हलो गाईस वेलकम बैक ट्यू टू माई चैनल मिस्त्रो आज किस वडियो लेचर में हम लोग जानेंगे परासरण दाप के बारे में ओस्मोटिक प्रेसर और ये आपके लिए क्लाश टॉल्ड और कमेश्टी के सबसे इंपोर्टेंड क्योस्टन है जो कि ऐसे प्रस्थ हर साल परिच्छा में पूछे जाते हैं परासरण दाप क्या है हम लोग इस फिगर के द्वारा समझने कुछिस करेंगे मित्रों परासरण दाप किसे कहते हैं ध्यान दिजी इस पात्र में हमने मिडल पात्र में मध में यस्पीयम लगा रखा है आप ध्यान सुनियेगा एक दम समझ जाएंगा फिगर को देखकर यस्पियम यानि कि सेमी परेमेंबल मिम्ब्रे लगा रखा है इसकी एक साइड में मित्रू हमने तनु विलियन भरा और दूसरे साइड में हमने सांद्र विलियन भरा अच्छे बताए ये परासरण की क्रिया क्या होती है सबराइब कुरिया में हमने आपको यही समझाया था हziękि जो तन्विलियण के होते हैं हम कि क्रिया को समझा रहे हैं जैरा आप समझेयगा जो तन्विलियर के कण होते हैं ये इस पात्र की दिवारों पर लगता है तो जब पतला है तो इसकी गती जूर जादिक होगी तो गती जुर्जादिक होने कारण ये करेगा क्या ये पात्र की दिवारों पर लगाता टक कर मारेगा जिससे यस्पीयम अर्थपारगे में जिली पर भी टक कर मारेंगे और ये आसाने से SPM से छनकर 7 billion की ओर आने लगते हैं इस क्रिया को परासरण कहते हैं अच्छ परासरण दाप क्या है इसी क्रिया परासरण की क्रिया को रोकने के लिए भाई परासरण की क्रिया रुकेगी कैसे कैसे रुकेगी जर आप समझे इस पर आप एक पिष्टन लगाए और दाप डाले पिश्टल लगा के मित्रों जब आप डालेंगे न तो यह क्रिया जो होगी आसाने सरुख जाएगे और इसी क्रिया को तो हम लोग कहते हैं परास्रण दाप जब विलियन से अर्ध पारगया में जिली द्वारा विलायक के अन को प्रिथक किया जाता है तब विलायक के अन विलियन की ओराने लगते हैं इस क्रिया को परास्रण कहते हैं तथा परास्रण की क्रिया को रोकने के लिए विलियन पर जो अतरिक्त दाप लगाना पड़ता है इसी क्रिया को परास्रण दाप कहते हैं इसी क्रिया को मित्रो क्या कहते हैं परास्रण दाप कहते हैं यह आप समझ पा रहे हैं क्या कहते मित्रो परास्रण दाप तो यह सब सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने मित्रों पास सेयर करना भूलना धन्यमाद